नमस्कार दोस्तों, मैंने पामिस्ट्री चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज ये पाम आया है फोर्टी थ्री ईयर्स लेडी का और उन्होंने अपना पाम भेजा, इमेज भेजा और अपने डिटेल दिए, लेकिन सवाल नहीं पूछे। तो मैंने उनको सवाल पूछने के लिए कहा तो उन्होंने कहा पहले मुझे मेरे अपने बारे में कुछ बताइए, फिर मैं सवाल आपको भेजता हूँ। तो ये फ़ोन पे बातें हुई, इसलिए आप लोगों को मैं चैट वगैरह नहीं दिखा पाऊँगा। तो मैंने उनके पाम देखा एक झलक, दो तीन मिनट देख के जो मुझे पता चला पहले ही फर्स्ट लुक में जो मिलती है वही मैंने उनको प्रेडिक्शन दिया था। तो मेरा प्रेडिक्शन प्रेडिक्शन पहला था कि आप में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहती है, आपके पाम में मुझे बहुत सारा स्ट्रेस दिख रही है कि आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस में हैं और शायद डिप्रेशन में भी है। तो उन्होंने कहा हाँ, मेरा काम ही कुछ ऐसा है, मैं हॉस्पिटल में नर्स हूँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहती है और ऊपर से मेरे हस्बैंड का फिनेंशियल कंडीशन भी कुछ ठीक नहीं है, उनको कुछ लॉस वगैरह हुआ है जिससे भी इनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। वो स्ट्रेस लाइन हमें कहाँ से मिलती है? अगर आप पाम को देखें और पाम में ऐसे आपको बहुत सारे लाइन दिखे दिख जाए जिसको ना ही कोई नाम होती है, ना ही ये कहाँ से आ रही है पता चल रही है, ना ही कहाँ जा रही है पता चल रहा है। बहुत सारे क्रॉस जैसे निशान बनाते हैं ये लाइन, ये सारे स्ट्रेस फॉर्म करती है, ये सारे स्ट्रेस दिलाती है। इस पाम में ऐसे बहुत सारे होंगे। देखिए यहाँ से लाइन चल रही है, यहाँ पे हम लोगों ने देख रहा है कि ये कट रही है, यहाँ पे कट रही है, ये सारे क्रॉस बना रही है, यहाँ पे फेथ लाइन में कट रही है। सारे के सारे मेन लाइन कटते रहते हैं ऐसे छोटे छोटे लाइन, जहाँ पे भी कोई मेन लाइन दिखे वहाँ पे कटने के लिए आ जाते हैं और हर तरफ से हर तरफ से हर मेन लाइन को काटते रहते हैं। हर जगह पे आप देखेंगे ऐसे बहुत सारे कटाव इस पाम में है, बहुत सारे स्ट्रेस लाइन है। मैं उतना ड्रॉ नहीं कर पाऊँगा जितने सारे हैं, बहुत तो हल्की हल्की, बहुत ज़्यादा हल्की हल्की है, बहुत कुछ मोटा है। इस तरह का अगर लाइन आपको पाम में दिखे, किसी पाम में दिखे तो स्ट्रेस रहती है। और डिप्रेशन किन लोगों को आ जाती है, ऐसे ही रहेगी स्ट्रेस लाइन और माइंड लाइन ऐसे घूम के मून की तरफ आएगी, उन लोगों को डिप्रेशन की बीमारी होती है। इन लोगों को डिप्रेशन की बीमारी नहीं रहती है, स्ट्रेस रहती है ज़रूर, लेकिन डिप्रेशन जो बीमारी होती है उन ऐसे लोगों को होती है जिनकी माइंड लाइन ऐसे घूम के मून की तरफ आ जाए, उन लोगों की डिप्रेशन की बीमारी हो जाती है। तो ये हम लोगों ने सीखा कि स्ट्रेस लाइन क्या होती है और कैसे उसको निकालना होती है। दूसरी मेरा ये था कि मैंने देखा कि इनके फेथ लाइन इधर तक आके ख़त्म हो रही है। फेथ लाइन शुरू तो अच्छा हुआ, फिर से ठीक ठाक चल के ये ख़त्म हो रही है, लेकिन इस फेथ लाइन से बदले ये सन लाइन हमें ज़्यादा पावरफुल दिखी, ज़्यादा लंबा दिखा। फेथ लाइन ख़राब है ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन फेथ लाइन से ज़्यादा पावरफुल ये सन लाइन है और ऊपर में ऐसे फॉर्मेशन बन रही है जो रिस्पेक्ट दिलाती है। यहाँ पे एक स्क्वायर का साइन भी है जो ये दिखाती है कि आप में रिस्पेक्ट का जो सन का क्या मेन कारण होता है, रिस्पेक्ट, सोसाइटी से रिस्पेक्ट कितनी मिलेगा हम लोगों को, तो इसको प्रोटेक्ट करती है और कामकाज का भी फैलाव करती है ये स्क्वायर। तो इनको मेरा दूसरा ये प्रेडिक्शन था कि आपको पैसे से ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है।
आप जो भी काम करते हैं उसमें आपकी रिस्पेक्ट ज़्यादा मिलती है, आपकी चाहत भी रिस्पेक्ट वाली ही होती है कि आपको ज़्यादा रिस्पेक्ट मिले, पैसे थोड़ी कम मिले तो भी चलेगा। तो इनका कहना है हाँ मेरे साथ में ही जो काम करते हैं, मेरे बराबर के जो नर्सेस हैं उन लोगों को मुझसे ज़्यादा सैलरी मिलती है, हाँ लेकिन रिस्पेक्ट मुझे ज़्यादा ही मिलती है उन लोगों से। तो इन लोगों के, जिन लोगों के फेथ लाइन से ज़्यादा पावरफुल उनकी सन लाइन हो, उन लोगों को सक्सेस तो मिलती ही है, पैसे मिलती ही है, सनलाइन होगा तो पैसे तो ज़रूर मिलेगा, लेकिन अगर सनलाइन ज़्यादा पावरफुल हो जाए सैटर्न लाइन से तो उन लोगों को रिस्पेक्ट ज़्यादा मिलती है, पैसे थोड़े कम मिलती है, क्योंकि सन का मेन जो फीचर्स होती है वो रिस्पेक्ट दिलाना होती है। साथ में पैसे भी देते हैं लेकिन मेन फीचर रिस्पेक्ट दिलानी होती है, आपकी नाम होती है, आपका कामकाज जहाँ पे करते हैं वहाँ पे आप लोगों की ख्याति होती है, तो ऐसे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस उस चीज़ को देते हैं। पैसे देते हैं लेकिन उतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं, जिनकी जैसी इनके पाम में है इनको रिस्पेक्ट ज़्यादा मिलती है, पैसे इतने ज़्यादा नहीं। तीसरी मैंने इनको कहा था कि आपका शायद बहुत बड़ा दो तीन बार नुकसान ज़रूर हुआ होगा, क्योंकि माइंड लाइन पे यहाँ पे हमें ऐसे डिवाइड करके दो कोन मिल रहे हैं। माइंड लाइन में अगर कोन हो तो इन लोगों को नुकसान हो ही जाती है पैसे के मामले में। इन्होंने कहा नहीं मैं तो जॉब करता हूँ, मुझे उतनी ज़्यादा नुकसान नहीं हुई, लेकिन हाँ मेरी हस्बैंड को बहुत ज़्यादा लॉसेस हुआ है। तो अगर हम लोग क्या कहते हैं कि हस्बैंड वाइफ का पाम में सिमिलरिटी ज़रूर रहते हैं, क्योंकि दोनों ही एक ही साथ चलते हैं ज़िंदगी भर तक, तो एक ही टाइम मतलब जो जो इंडिकेशन हस्बैंड के पाम में होती है करीब करीब एट्टी परसेंट वाइफ के पाम से भी हम लोगों को मिल जाती है। तो इनके पाम में भी वही मिला कि उनके हस्बैंड के पाम में अगर दिखाएंगे तो हम लोग ज़रूर देखेंगे कि वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम रहा रहेगा ज़रूर, जहाँ पे उनका नुकसान हुआ है, नुकसान होने का चांस सारे इंडिकेशन भी उस पाम से हमें ज़रूर मिलेगा। इस पाम से भी मिल रही है कि इनके नुकसान हुआ है, इनके खुद नहीं हो रहे हैं क्योंकि ये जॉब कर रहे हैं, कहाँ पे इनवे कहीं पे बिजनेस वगैरह ये इन्वेस्ट नहीं करते हैं, इसलिए इनका नुकसान नहीं हो पाया, लेकिन इनके हस्बैंड का नुकसान यहाँ से हमें क्लियरली दिख रही है, जो इनके फैमिली का फिनेंशियल नुकसान है। और एक कारण है इनका खुद का अगर फिनेंशियल नुकसान नहीं हुआ तो ये हार्ट लाइन, हार्ट लाइन सीधी सैटर्न और जुपिटर के बीच में चल रही गई, ये बेस्ट कॉम्बिनेशन होती है हार्ट लाइन की जहाँ पे फिनिश हो। ऐसे लोग कैसे होते हैं, ऐसे लोग दूसरों को इतनी जल्दी अपनी पैसे वगैरह नहीं देते हैं जिससे कि उनका वो पैसे नुकसान में चला जाए, मतलब कोई इसका पैसे उधारी ले ले, रिटर्न ना करे, ये बिजनेस या इसमें किसी को क्रेडिट दे दे, वो पैसे वापस ना करे, ये सारे चांसेस ऐसे लाइन वालों की नहीं होती है। वो बहुत सोच समझ के ही अपना पैसा खर्चा करते हैं, इसके वजह से इनका नुकसान होने के चांसेस कम हो जाता है। तो इस तरह से माइंड लाइन से इनका तो नुकसान होना बच गया इतना ज़्यादा, लेकिन इनके हस्बैंड का ज़रूर हुआ है। तो हमें ये और एक मिली। दूसरी और लास्ट में मैंने पूछा कि आप खाना बहुत अच्छी बनाते हैं, उन्होंने कहा बन जाते हैं लेकिन मैं हर रोज़ बना नहीं पाता हूँ क्योंकि मेरे कामकाज के हिसाब से ऐसे ड्यूटी पड़ते हैं जहाँ पे हम लोग, मैं रोज़ खाना नहीं बना पाता हूँ, लेकिन जब बनाते हैं अच्छी ही बनाते हैं, इन्होंने खुद भी स्वीकार किया है। वो कौन सी साइन है, अगर लड़कियों की हाथ में जुपिटर माउंट बहुत बड़ा हो और उभरा हुआ भी हो, मतलब बहुत ही प्रोमिनेंट जुपिटर माउंट हो, जैसे इस पाम में है। पहले भी हम लोग एक पाम देखे थे जहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल जुपिटर माउंट थी, तो यहाँ पे भी है। ये सारे इंडिकेट, ये जुपिटर माउंट ऐसे, अगर ऐसी हो, ऐसी फॉर्मेशन के हो, चौड़ा हो, बहुत बड़ा जगह लिए हुए और उभरा हुआ भी हो, ये लोग खाना बहुत अच्छी तरह से बना पाते हैं। तो ये रही थी उनसे जो बातें हुई, उनकी जो पाम के बारे में मैंने कहा। तब उसके बाद उन्होंने अपना सवाल भेजा। उन्होंने सवाल में लिखा है कि इनके जॉब कर रहे हैं, जॉब चेंज कब होगी, करनी चाहिए या नहीं, रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, आ, खुद कोई बिजनेस करे या नहीं, और हस्बैंड के बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, वो तो यहाँ से नहीं पता चलेगा कि आपके पाम से ही तो दिख रही है कि स्ट्रेस है, तो वो सवाल को हम छोड़ देते हैं। और उन्होंने कहा है कि कब उन्होंने अपना जो खुद का बहुत फिनेंस है, अच्छी फिनेंस वो कर पाएंगे, अपना खुद घर का, खुद का घर कार कब होगा, मैरिड लाइफ कैसी जाएगी, हेल्थ आगे चल के कैसे रहेगी, इनकी लाइफ लाइन ये जो दिख रही है ये छोटी दिख रही है, इससे वो काफ़ी वरीड है, तो इसके लिए क्या करना है और क्या तकलीफ़ हो सकती है, वो सारे हमें देखने को बोला गया है। तो चलिए एक बार दूसरी पाम में चलते हैं, वहाँ पे हम लोग एक बार आ, फिंगर वगैरह के एनालिसिस कर लेते हैं, माउंट वगैरह के एनालिसिस के लिए बाद में फिर यहाँ पे आएंगे। तो ये पाम देखें तो रेक्टेंगुलर शेप पाम है, लेकिन यहाँ पे मार्स माउंट और बाकी सारे माउंट बहुत ज़्यादा पावरफुल और मांसल है। अगर मार्स माउंट बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाए, इतनी ज़्यादा पावरफुल हो जाए, अगर वो रेक्टेंगुलर पाम भी हो लेकिन वहाँ पे अगर इतनी ज़्यादा पावरफुल मार्स माउंट हो जाए इतनी बड़ी जगह पे लेके, तो ये लोग एग्रेसिव होते हैं और फील्ड वर्क भी अच्छी तरह से कर पाते हैं रेक्टेंगुलर शेप पाम होते हुए भी। और इनका जॉब है मेनली तो इनका फील्ड वर्क ही होती है, आ, रोगियों की सेवा करना, आ, तो इसके वजह से इनकी मार्स इतनी डेवलप है और इसी डेवलप मार्स के वजह से ये काम ये बहुत दिनों से अच्छी तरह से कर पा रहे हैं। अगर फिंगर वगैरह देखें तो थंब देखिए, थंब में लॉजिक पार्ट बहुत ज़्यादा बड़ा है और विल पावर छोटी है, तो ये लॉजिक के साथ बहुत अच्छी तरह से बात कर पाएंगे। दूसरों को समझाने में, कुछ भी चीज़ ये समझाने में माहिर है, क्योंकि लॉजिक के साथ ये समझाते हैं तो दूसरे अच्छी तरह से समझ भी जा सकते हैं। तो दूसरों को समझाने में इनको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होती है लॉजिक के साथ। विल पावर थोड़ी छोटी है तो थोड़ी बहुत काम शुरू करने के लिए इनको थोड़ी प्रॉब्लम होती है। ऑफिस में सुबह जाने, जब जाने के टाइम हो तब थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है इन लोगों को, लेकिन एक बार काम में घुस जाएंगे तो इन लोगों को उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होती है जिन लोगों की व्हील जो छोटी होती है ना, काम की शुरुआत में थोड़ी बहुत झिझकपन होती है, लेकिन एक बार शुरू करने के बाद ठीक हो जाती है। लेकिन यही प्रॉब्लम है और ज़्यादा कुछ नहीं होती इनकी, इससे ये व्हील पावर अगर छोटी हो जाए।
अगर जुपिटर की फिंगर देखें तो ये सीधा है, सीधा है तो लीडरशिप क्वालिटी उतनी ज़्यादा नहीं होगी। तो इसी के लिए अगर इतनी लंबी थंब थी, लॉजिक पावर भी ज़्यादा थी, लेकिन इनमें लीडरशिप क्वालिटी उतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाएगी, ना ही ये उतनी ज़्यादा मैनेजरियल पोजीशन का कोई काम कर पाएंगे बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से, क्योंकि इनकी यहाँ पे लीडरशिप क्वालिटी इतनी बढ़िया नहीं है। छोटी फिंगर बहुत ही छोटी है। छोटी फिंगर अगर देखें हम लोग तो सन की थर्ड फैलेंस तक दूर दूर तक नहीं पहुँच रही है। इससे क्या प्रॉब्लम होती है? इससे ये प्रॉब्लम होती है कि इन लोगों को बड़े किसी अधिकारी से बात करने में, आप जहाँ पे काम कर रहे हैं अगर वहाँ पे सुपरिंटेंडेंट से आपसे बात करने के लिए कहा जाए तो आप थोड़ा हिचकिचाएंगे। बड़े लोगों से बातें करने में, नए लोगों से, नए ऑफिसर से, नए जगह पे जाके घुल मिल जाने में ये कम्युनिकेशन थोड़ी प्रॉब्लम होती है। अगर कोई पब्लिक स्पीकिंग के लिए आपको बोले तो आपको थोड़ी झिझक होगी। टीम मेंबर का भी कोई मीटिंग हो वहाँ पे बोलने में थोड़ी आपको लड़खड़ाएंगे पहले पहले, उसके बाद बोल पाएंगे। इस तरह का प्रॉब्लम ऐसे अगर छोटी लिटिल फिंगर हो तो ये सारे प्रॉब्लम आते हैं। बाकी सारे फिंगर वगैरह ठीक है। तो चलिए फिर से उस पाम में चलते हैं, वहाँ पे जाके हम लोग बाकी का एनालिसिस करते हैं और इनका सवाल भी ले लेते हैं। तो अभी माउंट वगैरह एक बार देख लेते हैं। देखिए मरकरी माउंट बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और डेवलप भी है, और इसके साथ साथ यहाँ पे हम लोगों को हीलिंग लाइन भी दिख रही है, दो तीन करीब करीब चार हीलिंग लाइन है। तो ये हीलिंग लाइन होना चाहिए, जो लोग नर्स या डॉक्टर के काम करते हैं, इस जैसे पेशे में हैं, तो हीलिंग लाइन का तो होना चाहिए, ये दूसरों को हील करने में मदद करती है। मरकरी माउंट डेवलप है, ओवर डेवलप नहीं है, डेवलप नॉर्मल सी है, तो इनमें एनालिटिकल पावर अच्छी खासी रहेगी, ये हमें दिख रही है। सन माउंट देखें तो सन माउंट में एक स्क्वायर है, पहले ही हम लोगों ने कहा देखा था, और यहाँ पे एक ऐसे फिश नुमा फॉर्मेशन भी बन रही है, ये रिस्पेक्ट दिलाती है और ये सेफ गार्ड करती है, सेफ गार्ड करेगी आपकी रिस्पेक्ट की, आपकी जो जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ पे आप हमेशा आपकी रिस्पेक्ट बनाया रहेगा। अगर आप बिज़नेस करते तो आपका काम काज ज़्यादा फैला हुआ होता, बहुत दूर दूर तक का कंट्री या फिर बहुत दूर दूर तक बहुत सारे सिटी का काम होता आपका। बिज़नेस नहीं कर रहे तो ये सिर्फ आपकी जो रिस्पेक्ट को प्रोटेक्ट करने का काम वही करेगा। सैटर्न माउंट में ऐसा कुछ लाइन वगैरह नहीं है तो और दबी होनी चाहिए वैसी ही है। हार्ट लाइन यहाँ पे आके ख़त्म हो रही है सैटर्न और जुपिटर के बीच में। इसका रिजल्ट क्या होती है हम लोगों ने पहले ही डिस्कस कर लिया है। जुपिटर माउंट हम लोगों ने पहले ही देखा है कि चौड़ा है, बड़ा है, तो इनमें खाना बनाने के बहुत अच्छी क्वालिटी रहती है। और यहाँ पे छोटी छोटी सी सलमान रिंग दो तीन दिख रही है हल्की सी, ये बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन ना ही ज़्यादा लंबा है, तो थोड़ी बहुत रिस्पेक्ट या फिर फेथ आपका रहेगा धर्म के प्रति, भगवान के प्रति, और ये जो मिस्टिक साइंस वगैरह है, एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री, इसके प्रति थोड़ी बहुत आपकी जो रिस्पेक्ट बोलिए या फिर आग्रह बोलिए वो या फिर क्यूरियोसिटी बोलिए, वो थोड़ी बहुत ही रहेगी, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं।
मार्स माउंट बहुत ज़्यादा चौड़ा है, बहुत ही बड़ा है, एग्रेसिवनेस आप में कूट कूट के भरा है, आप बहुत अच्छी तरह से फील्ड वर्क कर पाते हैं। ये सारे इंडिकेशन आपके मार्स माउंट से हमें दिखा रही है। ज़मीन से भी फ़ायदा होने के चांसेस दिख रही है, क्योंकि मार्स माउंट सच में ही आपकी बहुत ज़्यादा पावरफुल है और होनी चाहिए, क्योंकि आप ब्लड रिलेटेड काम करते हैं, आप ऑपरेशन से जुड़ी हुई काम करते हैं, ये सारे काम के लिए मार्स का पावरफुल होना ज़रूरी होती है। अगर वेनस देखें, वेनस ठीक ठाक है, ज़्यादा लग्जरी लाइन नहीं है, आपके काम बहुत शायद अपनी का बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल है तो उस काम से शायद छुट्टी वगैरह मिलना या फिर उस काम के गैप में रेस्ट लेना या फिर लग्जरी लाइफ लीड करना आपके किस्मत में थोड़ी कम है, ये हमें यहाँ से दिख रही है, क्योंकि लग्जरी लाइन यहाँ पे थोड़ी बहुत कम दिख रही है हमें। खड़ी लाइन भी है लेकिन छोटी छोटी, तो आप जितनी मेहनत कर रहे हैं उतनी रिजल्ट आपको, उतनी पैसे आपको नहीं मिल रही है, ये हमें दिख रही है। अगर लंबी होती तो मिलती, लेकिन ये लंबी क्लियर नहीं है और छोटी छोटी है, तो जितना आपको इनकम करना चाहिए उतना ज़्यादा आपका इनकम नहीं हो रही है। और उस ये और एक कारण है क्योंकि आपके सनलाइन ज़्यादा पावरफुल है और सन माउंट भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है सैटर्न माउंट के या सैटर्न लाइन के कंपैरिजन में, तो इससे के कारण भी ये लाइन छोटी ही पड़ रही है। ये लाइन बड़ी लाइन की इम्प्रेशन तो है, लेकिन आगे चल के अगर आप चाहें तो आप पैसे ज़रूर कमा पाएंगे, क्योंकि बड़े लाइन की इम्प्रेशन तो है लेकिन वो क्लियर नहीं है। अगर ये क्लियर हो जाएगी तो आपको बहुत अच्छी खासी पैसे भी होंगे ज़िंदगी में, लेकिन वही आ जाएगी कि रिस्पेक्ट के लिए आप ज़्यादा चाहत रखेंगे, पैसे के लिए कम, इसके वजह से पैसे आना थोड़ा आपके लिए दिक्कत रहेगा। मतलब हाई अमाउंटेड वैल्यू अमाउंट के मैं कह रहा हूँ, करोड़ों रुपए यार मतलब जो होते हैं बहुत ज़्यादा अमीर, उसके इंडिकेशन के लिए मैं बता रहा हूँ, नॉर्मल फिनेंस के लिए नहीं। मून माउंट ठीक ठाक है, कोई ज़्यादा ट्रैवल लाइन दिख नहीं रही है हमें। और ये सारे जो है ये तो स्ट्रेस लाइन है, ट्रैवल लाइन नहीं है, और इसी के वजह से आप में ट्रैवल बहुत ज़्यादा नहीं होगी, बहुत ज़्यादा ट्रैवल आपके पाम में दिख नहीं रही है। तो ये सारी आपकी ओवरऑल पाम की इंडिकेशन जो रही। अभी आपकी सवाल की ओर चलते हैं, जॉब आप कब चेंज करेंगे। अभी आपकी एज है फोर्टी थ्री, एक मिनट, हाँ ये जो कटा ये करीब करीब फोर्टी टू ईयर्स एज में, ये जो एज अब कटा ये फिफ्थ लाइन में फोर्टी थ्री और लाइफ लाइन में फोर्टी टू ईयर्स में कटा। आपकी अभी एज है फोर्टी थ्री, तो करीब करीब यहाँ पे हो रही है, कोई चेंजेस नहीं दिख रही है। फोर्टी थ्री में फिफ्थ लाइन अगर लाइफ लाइन देखें तो यहाँ पे दो तीन डाउनवर्डेड लाइन है। इसी एज के करीब आपकी थोड़ी बहुत इश्यूज आ सकती है हेल्थ के बारे में या फिनेंस के बारे में, थोड़ी बहुत इशू ज़रूर आ सकती है, लेकिन मार्स लाइन का सपोर्ट है तो बहुत गहरा कुछ नहीं होगा, जो होगा छोटी छोटी ही होगी, छोटी मोटी प्रॉब्लम आती रहेगी आपकी लाइफ में। हेल्थ से रिलेटेड हो सकती है, फिनेंस से रिलेटेड हो सकती है, लेकिन छोटी मोटी प्रॉब्लम इस टाइम पीरियड में आने की चांसेस दिख रही है, लेकिन कोई पॉजिटिव चेंजेस नहीं है।
पॉजिटिव चेंजेस यहाँ पे लाइफ लाइन में हमें कोई दिख नहीं रही है, जितनी भी चेंजेस है वो नेगेटिव चेंजेस है। डाउनवर्ड लाइन है, एक, दो, तीन, चार। तो अभी अगर आपकी हेल्थ की कोई इशू आ जाए तो उसके बारे में थोड़ा ख्याल रखिएगा, क्योंकि इतने सारे डाउनवर्ड लाइन है तो थोड़ी बहुत मुसीबत तो दे ही सकती है, उसके बारे में थोड़ा ख्याल रखिएगा। इस डाउनवर्ड लाइन के चलते ही मैं ये कह रहा हूँ कि आप जॉब चेंज मत कीजिएगा कभी भी। आपके वैसे तो माइंड लाइन बहुत लंबा नहीं है, तो आप में वो चाहत रहेगी कि मैं जॉब चेंज करूँ। आप पहले भी शायद जॉब चेंज कर चुके हैं, लेकिन आगे चल के जॉब चेंज मत कीजिएगा। करीब करीब पास फिफ्टी टू तक तो नहीं, फोर्टी थ्री इयर्स एज है तो फिफ्टी टू तक मत चेंज कीजिएगा, क्योंकि उस टाइम पीरियड में डाउन लाइन एकदम चल ही रही है। हर एक दो तीन साल में आपकी एक डाउन लाइन चल रही है। उस टाइम डाउन लाइन के साथ साथ अगर आपकी जॉब चेंज हो जाए तो वो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। तो आप जॉब मत चेंज कीजिएगा, इसी जॉब में रहिए। आगे पहले अगर आप चेंज कर चुके हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि आपकी माइंड लाइन ये छोटी है, इसलिए ये दर्शाती है कि ये इसमें चेंजेस होनी चाहिए। तो अगर हो गई है तो ठीक है, लेकिन आगे चल के चेंजेस का मैं सुझाव नहीं दे रहा हूँ। चेंजेस का और भी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, क्यों है? क्योंकि अगर यहाँ पे देखें तो एक और एक लाइन यहाँ से चल रही है, तो ये एक नया इनकम दिखा रही है आपके पाम में करीब करीब इसी एज के करीब। तो अगर दूसरा कोई इनकम अगर साथ में आप कर सकते हैं तो कीजिएगा, लेकिन ये जॉब मत छोड़िएगा। इस जॉब को आपको पूरी ज़िंदगी भर तक ही करनी है। अगर साथ में कोई ऑल्टरनेट काम आपको मिल जाए, एक नया फेथ लाइन आ रहा है जहाँ से आपको और एक्स्ट्रा इनकम हो जाए, तो आप करिएगा ज़रूर। उसके बारे में क्या करना है आप मुझे बताइएगा, अगर आपके पाम से वो मुझे ठीक लगा मैं देख के बता दूंगा, लेकिन इस जॉब को नहीं छोड़ना है आपको। अभी है आपकी वो जो जॉब चेंज की बात, वो मैं बिल्कुल ही ना कर रहा हूँ कि आप जॉब मत चेंज कीजिएगा। खुद का घर कब होंगे? देखिए फोर्टी टू इयर्स एज में ही बहुत सारे तो स्ट्रेस लाइन है, ज़्यादातर ही स्ट्रेस लाइन है, कौन एक्सपेंसेस लाइन है ये पता करना थोड़ी आपकी पाम में मुश्किल है। इसी एज में फेथ लाइन में कट है, इसी एज के करीब आपकी फेथ लाइन में कट है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि अभी आपको घर या कार लेनी है तो आप ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि इसी एज में हमें एक्सपेंसेस दिख रही है आपके फेथ लाइन से। तो आप इस टाइम पीरियड में ज़रूर कर सकते हैं, इसी एज में फोर्टी टू जो फोर्टी थ्री जो आपकी एज है, इसी एज में आप ज़रूर कर सकते हैं। उसके बाद नहीं करेंगे तो करीब करीब ये जो एज आ रही है करीब करीब फोर्टी सिक्स फोर्टी सेवन उस एज में फिर से आ रही है एक एक्सपेंसेस लाइन, उस टाइम पीरियड में भी आप कर सकते हैं। तो अगर करना चाहते हैं इसी एज में करिए, या फिर ना करें तो फोर्टी सिक्स फोर्टी सेवन में ज़रूर कर सकते हैं। अगर एक डेढ़ साल के अंदर आपने ऑलरेडी कर चुके हैं ये खर्चा, मैंने पूछा भी नहीं और आपने भी बताया नहीं, अगर हो गया है तो फोर्टी सिक्स में ज़रूर होगा, और अगर नहीं हुआ है तो इस टाइम पीरियड में बहुत अच्छी चांस है, आप कोशिश करेंगे तो कुछ ना कुछ ज़रूर हो जाएगा।
आ, कब आपकी बहुत अच्छी फिनेंस रहेगी? देखिए, अगर फिनेंस देखना है तो मुझे ओवरऑल पाम की एक बार लुक लेनी पड़ेगी। आपकी ओवरऑल माउंट जो है, अपर माउंट अच्छी जगह लिए हुए है, ये गारंटी दिलाती है कि आपका फिनेंस बहुत अच्छी होगी। दूसरी, आपके नुकसान होने के चांसेस भी हमें माइंड लाइन से दिख रही है, तो कहीं से ना कहीं से आपके हो या आपके हस्बैंड हो, किसी भी तरह से आपका फिनेंशियल नुकसान भी होने के हमें अक्सर असर दिख रही है। तो मैं कहता हूँ कि आपके फिनेंस मीड-, हाई मीडियम क्वालिटी से, मतलब हाई मिडिल क्लास को सोसाइटी में उस तरह का फिनेंस आपकी पाम में दिख रही है। हाँ, ऊपर का माउंट का जगह ज़्यादा मिली है, अच्छी बात है, पाम की कलर भी अच्छी बात है, लेकिन हार्ट लाइन बहुत ही ज़्यादा मोटा है, माइंड लाइन में डिस्टर्ब है, ऐसे ऐसे करके आपके माइंड लाइन चल रही है। बाद में आके माइंड लाइन का डिटेल एनालिसिस करेंगे। फेथ लाइन भी ठीक तरह से नहीं चल रही है, नीचे मोटा है, नीचे पतला था, फिर मोटा हुआ, फिर पतला हुआ, और ऐसे ऐसे एकदम हल्के से मिल रही है। तो फेथ लाइन का भी कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं है। ये और एक सपोर्टिंग लाइन ज़रूर है, लेकिन ये भी पचास के आते आते ही दोनों ही फिश साइन, सॉरी, दोनों ही फेथ लाइन ख़त्म हो रही है। नया कोई सैटर्न माउंट में नया कोई अच्छी साइन या अच्छी लाइन हमें नहीं दिख रही है। तो इसके वजह से क्या होगा, ऊपर का माउंट का जगह ज़्यादा मिलने पर भी आपको बहुत बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा फिनेंशियली आपको प्रॉस्पेरिटी नहीं मिलेगी। आपको हाई मिडिल क्लास सोसाइटी या हाई मिडिल क्लास लाइफ मिलेगी ज़रूर। उसमें घर भी रहते हैं, कार भी रहते हैं, अच्छी एयर कंडीशन घर भी रहती है, लेकिन बहुत बड़ा आलीशान बंगला या फिर ऐसे नहीं होगी। हाई मिडिल क्लास आपकी इकोनॉमी ज़रूर रहेगी। How would my married life, आपकी मैरिड लाइफ कैसी जाएगी? <clears throat> देखिए, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं है। हाँ, मैंने जो कहा था आपको वो बात मैंने बताना भूल गया कि बहुत सारे हार्ट ब्रेकिंग तो आपके पाम में दिख रही है। आपको मैंने फ़ोन पे भी कहा था कि बहुत सारे हार्ट ब्रेकिंग है आपके लाइफ में। ऐसे छोटे मोटे इवेंट होते रहेंगे, वो पूरी ज़िंदगी भर तक होती रहेगी, क्योंकि आपके टोटल हार्ट लाइन ही ऐसी है जहाँ से बहुत सारी छोटी छोटी लाइन पूरे हार्ट लाइन में ही ऐसे ऐसे गिर रही है। पूरा हार्ट लाइन ही ऐसी है, पूरा का पूरा हार्ट लाइन ही जहाँ पे फॉलन लाइन दिख रही है, ये हार्ट ब्रेकिंग दिख, दिखाती है, तो वो तो आपका होता रहेगा। रिलेशनशिप में ऐसे कोई मेजर प्रॉब्लम हमें नहीं दिख रही, ना ही जुपिटर माउंट में ऐसी कुछ है, ना ही तो ऐसी कोई लंबी लाइन हार्ट लाइन से निकल के ऐसे माइंड लाइन में आ रही है जिससे मैं कह सकूँ कि आप में रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा है। हेल्थ, हेल्थ कैसी रहेगी? हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी। क्यों अच्छी रहेगी? क्योंकि अगर हम लोग देखें तो जितनी सारे राहु लाइन की बार थी आपकी लाइफ लाइन में, वो सारे के सारे बीत चुकी है। करीब करीब आपकी थर्टी सेवन, थर्टी एट तक राहु लाइन की बार थी आपकी लाइफ लाइन में। उस टाइम पीरियड तक आपको बहुत सारी तकलीफ होगी ही होगी, हेल्थ के रिलेशन या फिर रिलेशनशिप में या फिर हेल्थ में या फिर फिनेंस में। कभी-कभी हर दो तीन साल में एक एक प्रॉब्लम आता गया और ये राहु लाइन की बार वो दिखाता गया। लेकिन वहाँ पे भी मार्स लाइन का सपोर्ट था आपके पाम में, वहाँ पे भी मार्स लाइन का सपोर्ट था और आगे भी बहुत सारे मार्स लाइन आके आके आपको सपोर्ट दे रही है। तो ये सपोर्ट आपकी ज़िंदगी भर तक है, एकदम बुढ़ापे तक आपके मार्स लाइन के सपोर्ट है। मार्स लाइन के अगर सपोर्ट हो, चाहे लाइफ लाइन में कितनी भी प्रॉब्लम आए, उसे वो झेल जाते हैं और उससे वो उभर भी पाते हैं। तो पहले भी जैसे उभरे हैं ऐसे बाद में भी उभरेंगे, क्योंकि लाइफ लाइन में फिर से ये डिसेंडिंग लाइन चल रही है। डाउनवर्ड अगर डिसेंडिंग लाइन चले तो फिर से ये आपकी तकलीफ देगी करीब करीब 55 तक। शायद ये हेल्थ के रिलेटेड हो सकती है, लेकिन जो भी होगा छोटा मोटा ही होगा, आपका हेल्थ ओवरऑल अच्छा ही रहेगा क्योंकि मार्स लाइन का सपोर्ट है। और एक सवाल है आपके कि आपकी लाइफ लाइन ख़त्म हो रही है, करीब करीब 55 के एज में आपकी लाइफ लाइन ख़त्म हो रही है, तो, तो क्या तो क्या ख़त्म हो रही है, हो रही है। किसी का छोटा होता है लाइन, किसी का बड़ा। आपकी फेथ लाइन भी यहाँ पे आके ख़त्म हो रही है, तो इसका मतलब क्या है कि आप 47, 48 के बाद फिर से इनकम नहीं करेंगे? नहीं, अगर नहीं हो तो अच्छा है, लेकिन बुरा नहीं होना चाहिए। मेरा ही राय यही है। आपकी लाइफ लाइन नहीं है अच्छा है, बुरा तो नहीं है। अगर यहाँ पे होते और एक जॉब फॉर्मेशन बनती, या फिर ऐसे टूट के ये लाइन ऐसे चल के थे और अंदर से एक टूटा हुआ ऐसे हिस्सा निकल जाती, वो बहुत ज़्यादा ख़राब होती है आपकी लाइफ में। नहीं है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बहुत सारे इंसान को मैं जानता हूँ जिन लोगों के पाम में लाइन लाइफ लाइन आपसे भी छोटी है, वो हेल्दी और बहुत बेहतरीन लाइफ जी रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे उनके कोई नेगेटिव साइन नहीं है, जैसे आपके पाम में भी यहाँ पे कोई नेगेटिव साइन नहीं है लाइफ लाइन के ख़त्म होने के बाद। तो आफ्टर 55 जो आप ओरी कर रहे हैं कि आपका शायद वहाँ पे प्रॉब्लम होगी, नहीं, आफ्टर 55 आपकी लाइफ लाइन जाते ही आपके सारे ये जो लाइफ लाइन में मुसीबत थी इतनी दिनों तक, यहाँ पे राहु लाइन की वार और यहाँ पे डाउनवर्ड लाइन की वार, ये सारे लाइन से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आप उस एज से के बाद बहुत ही हेल्दी लाइफ जिएंगे, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी लाइफ जिएंगे। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों के पाम देखे हैं जिनके छोटे लाइफ लाइन हैं और वो बहुत ही ज़्यादा हेल्थी लाइन लाइफ जी लीड करते हैं लाइफ लाइन के ख़त्म होते ही। और ऐसे भी बहुत इंसान देखे हैं जिनके एकदम क्लियर लंबी लाइफ लाइन है और उनकी डेथ बहुत ही प्री मैच्योर हो गई। मैंने ऐसा कोई भी इंसान नहीं देखा, मैंने बहुत ज़्यादा तो पाम ऐसे नहीं देखा, चार पांच लोगों का पाम देखा है जिनका प्री मैच्योर डेथ हो गया है। उन सभी के पाम में इतनी ही बड़ी, मैंने जितनी ड्रॉ की उतनी बड़ी लंबी लाइफ लाइन थी। ऐसे भी एक इंसान नहीं देखा जिनकी प्री मैच्योर डेथ हुई और उनकी लाइफ लाइन छोटी थी, लंबी थी सभी की। तो इसी के तरह आप समझ सकते हैं कि डेथ के डेथ से लाइफ लाइन की कोई अहमियत नहीं रहती है, कोई भी ये इंडिकेशन नहीं करती है। हाँ, हार्ट लाइन में कोई अगर मोल वगैरह हो जाए उस टाइम में <clears throat> लाइफ थ्रेटनिंग कुछ ज़रूर होती है। जनरली हार्ट लाइन से पता चलती है कि लाइफ कैसी रहेगी, कितनी दिन तक रहेगी, लेकिन वो भी सबके नहीं।
किसी हार्ट लाइन में अगर बहुत मेजर प्रॉब्लम आ जाए तो उस टाइम पीरियड में मतलब लाइफ थ्रेटनिंग कुछ हो, होने के चांसेस ज़्यादा रहती है। लाइफ लाइन से हार्ट लाइन में ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहती है लाइफ की। अभी ये रही आपकी लाइफ लाइन, कोई भी ओरी लेने के आपके चांसेस मतलब कॉज ही नहीं है, आप ओरी भी मत लीजिएगा। तो ये रही आपकी जो आपने सवाल पूछे थे उनके। अभी मेरा और एक कुछ प्रेडिक्शन बाकी है आपके पाम में। अगर माइंड लाइन को देखें तो मैंने पहली नज़र में देखा कि ये डबल माइंड लाइन तो नहीं है कि ये फॉर्मेशन ऐसे तो नहीं बन रही है, तो ये बहुत ज़्यादा पैसे वाले होंगे। तो मैंने पहली देखते ही उन्होंने फ़ोन कर दिया था, मैंने उतनी ज़्यादा डिटेल में नहीं देखा था। तो मैंने उनको कहा था आइदर आप बहुत अमीर होंगे या फिर मिडिल क्लास के होंगे, आप बीच में ऐसे नहीं रहेंगे जिनका बहुत ज़्यादा पैसे हैं लेकिन वो बहुत ही अमीर नहीं है। तो उन्होंने कहा जी नहीं, मैं उतना ज़्यादा अमीर नहीं हूँ। तो मैंने कहा तो फिर आपकी डबल माइंड लाइन नहीं होगी। तो मैंने फिर जो पाम डिटेल में जब निकाला, देखिए यहाँ से लग रही है ना कि ये माइंड लाइन ऐसे चल रही है, तो डबल माइंड लाइन है, डबल माइंड होगा तो पैसे ज़्यादा होगा, इसीलिए मैंने उनसे ये सवाल पूछा था। फिर अगर पाम को स्ट्रेस करें और स्ट्रेच करके ही आपको पता चल जाएगा कि माइंड लाइन की पोजीशन कैसी है। देखिए ये माइंड लाइन ऐसे चल रही है और ये एक अलग लाइन है जो यहाँ पे आके ऐसे जा रही है, और ये लाइन मेन लाइन यहाँ से और एक ब्रांचेस निकल के ऐसे चल रही है। तो ये सारे कंडीशन यहाँ से एक लाइन सन की तरफ जा रही है। तो माइंड लाइन से अगर कोई ब्रांचेस सन की तरफ जाए तो ये दर्शाती है कि आप में रिस्पेक्ट पाने की इच्छा ज़्यादा रहती है। तो जो हम लोगों को सनलाइन से मिला यहाँ से भी मिल रहा है, ये इंडिकेशन दिलाती है कि इनको रिस्पेक्ट ज़्यादा मिलेगा। तो ये इंडिकेशन यहाँ से भी हमें लोगों को मिल गया। माइंड लाइन में ब्रांचेस निकल के जा रही है तो ये दो तरीके का नेचर होती है। कुछ ये लोग प्रैक्टिकल रहते हैं और कुछ टाइम में ये ज़्यादा थिंक करते हैं, मतलब इमोशनल भी होती है। ये दोनों का बैलेंस बनाने के लिए ये फॉर्क बनते हैं। अगर ये लंबा होता और ये एक मून की तरफ जाता और एक ऐसे सीधे प्रैक्टिकल जाता तो इन लोगों को राइटिंग फॉर्क कहती है, राइटर्स फॉर्क। ये लोग बहुत अच्छी तरह से लिख पाते हैं, ड्राइंग कर पाते हैं अच्छी तरह से। उस तरह का फॉर्मेशन ये नहीं है, लेकिन फिर भी फ्रॉक है तो अगर ये कोशिश करेंगे तो अच्छी पोइट्री वगैरह या फिर स्टोरी वगैरह लिख पाएंगे, ड्राइंग अच्छी तरह से कर पाएंगे। अगर सीखेंगे तो ड्राइंग भी अच्छी तरह से कर पाएंगे। ये सारी ये फॉर्क का इंडिकेशन होती है। तो माइंड लाइन से ये हम लोगों को इंडिकेशन मिल गया। तो ये माइंड लाइन कोई डबल माइंड लाइन नहीं है, दिखेगा हमारे डबल माइंड लाइन जैसा। देखिए ये जंक्शन यहाँ पे आके आपको क्लियर दिख जाएगा कि ये सिंगल माइंड लाइन ही है, उसका एक ब्रांच निकल के चल रही है। तो यही रही इस पाम की एनालिसिस। हम लोगों ने इस पाम से सीखा कि स्ट्रेस लाइन कैसी होती है और उसका रिज़ल्ट क्या होती है, छोटी लाइफ लाइन होने के कारण क्या हो सकती है, कुछ खराबी नहीं होती है उसके वजह से आ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहती है।
हाँ एक रहती है कि आपको उसके बाद का जो ज़िंदगी है उसमें आपको थोड़ी बहुत ये प्रॉब्लम रहती है कि नया कुछ करने का आपका इच्छा कोशिश नहीं करते हैं, मतलब जो पुराना करते हैं उसी के साथ आप चलना चाहते हैं। नया कुछ करने के लिए जो आपको एनर्जी वगैरह चाहिए होती है वो आपको नहीं मिलती है, नया कुछ आप करना नहीं चाहते हैं, इसके बजाय और कुछ नेगेटिव साइन नहीं रहती है। और हम लोगों ने क्या जाना, हार्ट लाइन की कैसे पोजीशन होने के लिए होने से हार्ट ब्रेक रहती है बहुत सारे, खाना कौन अच्छा बना सकते हैं, कैसे पाम, कैसे जुपिटर का फॉर्मेशन होना चाहिए, ये सारे सब कुछ हमने देखा। और इस पाम में बिजनेस बिल्कुल भी नहीं है, बिजनेस बिल्कुल नहीं करेंगे, जॉब भी चेंज नहीं करेंगे अपना जॉब, क्योंकि लाइफ लाइन में यहाँ से डाउनवर्ड लाइन निकल रही है। तो आपके जितने भी सारे सवाल थे उसमें ज़्यादातर ना ही है, हाँ बहुत कम है। फिनेंशियली आप हायर मिडिल क्लास तक ज़रूर पहुँचेंगे, क्योंकि ऊपर का माउंट का जगह बहुत अच्छी मिली है, लेकिन बहुत सारे स्ट्रेस लाइन और बहुत आ, सन की ज़्यादा पावरफुल होने के कारण, माइंड लाइन में ये दो बैड साइन होने के कारण, लाइफ लाइन में बहुत सारे डाउनवर्ड लाइन के कारण आपका फिनेंस उतना ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाएगा जितना ये इंडिकेशन यहाँ से मिल रही थी। इसके कारण बहुत ज़्यादा चांसेस तो थे, आप में पॉसिबिलिटीज़ तो थी बहुत ज़्यादा अमीर बनने के, लेकिन ये सारे बैड साइन इसको थोड़ा घटा देगी और मिडिल में आके खड़ा कर देगी। ये आपको पॉजिटिव दिलाएगी, आपको पैसे देने की कोशिश करेंगे और ये सारे साइन आपके पैसे कमाने की कोशिश करेंगे। इसके कारण इसी के चक्कर में आके आपका जो इकोनॉमी है हाई मिडिल क्लास में आके रुक जाएगी। घर कब हो गया हम लोगों ने पता कर लिया, गाड़ी अलग से नहीं बताया जा सकता, उसी टाइम पीरियड में घर या कार अगर बहुत ज़्यादा महंगी कार लेंगे तो वो इस एज पीरियड में होगी, और नॉर्मल सी अगर कार लेंगे जो जनरली मिडिल क्लास वाले लेते हैं उसका कोई इंडिकेशन रहती है नहीं रहती है, वो तो जनरल एक्सपेंसेस रहती है, जनरल एक्सपेंस में चली जाती है, वो कहीं भी आप कभी भी आप ज़रूर ले सकते हैं। तो ये रही इस पाम की एनालिसिस। आप सभी का शुक्रिया मेरा चैनल देखने के लिए। एक बहुत ही जल्द नया पाम लेके आएंगे, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए।